तो जैसे कि आप लोग ने टाइटल और थमनेल पे देखी लिया है कि आज कि ये वीडियो होने वाली है Grow App के बारे में कि हम Grow App में money add कैसे कर सकते हैं क्योंकि money add कि ये भीना आप लोग stock और mutual fund में invest नहीं कर सकते इसलिए money add करना बहुत जुरूरी है तो चलिए आज की इस वीडियो को जल्दी से कर लेते हैं और वीडियो को स्टार्ट करने पहले अगर अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा आप लोग simply से वहां पर click करके grow app को download कर सकते हैं तो हमें grow app में money add करने के लिए चले जाना होगा अपने grow app में और आप लोग वहां पर side में profile वाला icon दिख रहा होगा simply से आप लोग उस पर click कर लेना है और अब आप लोग को यहां पर दिखे grow balance कि जो कि अभी हमारा zero है आप लोग देख भी सकते हैं कि यहां पर grow balance zero आ रहा है तो आप लोग उसके पास दिख जाएगा add money simply से उस पर click कर लेना है और यहां पर आप लोग जितने भी पैसे डालने हैं अब मुझे 100 रुपे यहां पर add करने हैं तो मैं आप सिंपली से 100 रुपे डाल दूँगा और सिंपली से add money पर कर दूँगा click तो अब यह processing payment पर आ जाएंगे हम और आप लोग अपने Google पेसे या फिर phone पेसे जिस मर्जी से आप लोग कर सकते हैं बस आप लोगा account वही होना चाहिए जो आप लोग ने अपने account create करते समया अपना जो account पर डाला था वही आप लोग उसी account से आप लोग को payment करनी है चाहे वो paytm चाहे वो phone पे और चाहे वो Google पे इसे ही क्यों ना हो और अब ही आप लोग देख सकते हैंगे उसमें balance update हो चुका है कि यानि कि यहां पर 100 रुपे हो चुके हैं अभी फिलाल तो अब आप किसी भी share में invest कर सकते हैं और grow app को download करना बिल्कुल न भूलें नीचे description में link दे रखाया जाकर के grow app को जल्दी से download करो और trading start करो तो ऐसे आप लोग अपने grow app में money add कर सकते हैं तो कैसी लगे आप लोग को इस वीडियो मुझे comment कर गए जरूर बताएं तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में